Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आप सभी की Social Science एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए class 10th की सामाजिक विज्ञान में राजनीति विज्ञान यानी कि Political Science का फर्स्ट चैप्टर, जिसका नाम है सत्ता की साझेदारी। आज हम जानने वाले हैं Political Science के चैप्टर नंबर 1 का पाठ परिचय यानी कि चैप्टर का इंट्रोडक्शन। कौन कौन सी बातें इस चैप्टर में हमें आगे पढ़नी है वो सारी बातें आज के इस पाठ परिचय में इंट्रोडक्शन पार्ट में बताई जाएंगी। तो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि Magnet Brains प्रोवाइड कराता है क्लास 6 से लेकर क्लास 12 तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ। जी हाँ, और हम आपके लिए कई सारे top courses Hindi medium, English medium दोनों माध्यम में उपलब्ध कराते हैं, जैसे कि cbse board, UP board, mp board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board, इतने सारे बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है। साथ ही साथ उन सारे State Board के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है जहां पर ncert का पैटर्न फॉलो किया जाता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको ncert से। तो इतनी सारी अच्छी बातों के साथ और आपके लाइक शेयर के साथ शुरू करते हैं आज का ये सेशन, जिसका नाम है सत्ता की साझेदारी पार्ट 1 पाठ परिचय। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन सी बातें हमें जाननी है। तो सबसे पहले आप सोच रहे होंगे कि ये पाठ परिचय क्या मसला है, यानी कि पाठ परिचय को जानने की आवश्यकता क्या है। सीधे मुद्दे पे आओ, लेक्चर पढ़ते हैं, है ना, पूरा पाठ ही पढ़ते हैं। लेकिन भाई पाठ परिचय इसलिए इंपॉर्टेंट है ताकि जो आपका टाइटल है, टाइटल क्या है, सत्ता की साझेदारी, जो भी किसी भी चैप्टर का किसी भी सब्जेक्ट का टाइटल हो उससे रिलेटेड कौन-कौन सी बातें हो सकती हैं, कौन-कौन से टॉपिक हो सकते हैं, तो जो टाइटल है, चैप्टर का टाइटल है, उससे रिलेटिविटी बनाने के लिए और उस चैप्टर के अंतर्गत, उस टाइटल के अंतर्गत कौन-कौन सी बातें आती हैं वो सारी चीजें समझाने के लिए आपको पाठ परिचय बताया जाता है, ताकि उस चैप्टर के बारे में आपको एक बेसिक नॉलेज मिल जाए। ऑलराइट, ये बात तो क्लियर हो गई कि पाठ परिचय क्यों बताया जाता है, यानी कि आपके दिमाग में एक फ्रेम बन जाएगा कि इस तरीके से हमें इस चैप्टर को पढ़ना है, ये सारी बातें इससे रिलेटेड होती हैं। अगर चैप्टर को पढ़ने के पहले ही एक बेसिक नॉलेज मिल जाए हमें कि यहाँ भाई ये चीज है, तो चैप्टर को पढ़ना आसान बन जाता है, हम रिलेट करके पढ़ पाते हैं। ऑलराइट, और पॉलिटी एक ऐसा विषय ही है, पॉलिटी क्या है, पूरा का पूरा सामाजिक विज्ञान ही एक ऐसा विषय है जो आपके चारों तरफ की बातों को बताता है। Political Science में आप अपने चारों तरफ की राजनीति के बारे में बहुत अच्छे से जान सकते हैं। तो आज बात हो रही है किसकी, सत्ता की साझेदारी। अब सबसे पहले तो ये बात आती है कि ये सत्ता की साझेदारी का अर्थ क्या होता है।
ठीक है, अब सत्ता का मतलब तो आप सभी जानते हैं, सत्ता यानी कि कुर्सी यानी कि गद्दी, सीधी सी बात है। ठीक है, अब साझेदारी, तो जो सत्ता है, जो शासन है, जो सरकार है, उसमें सभी की भागीदारी हो, सभी की साझेदारी हो, सभी का समान रूप से उसमें इन्वॉल्वमेंट हो। बात आ रही समझ में? ऐसा ना हो कि जैसे मान लो हम भारत देश की बात करें, हम भारत में रहते हैं तो हम भारत देश की सबसे पहले बात करते हैं, फिर उसके बाद हम बेल्जियम, श्रीलंका, इन सब के उदाहरण के द्वारा सत्ता की साझेदारी को समझेंगे। तो जैसे कि हम भारत देश में रहते हैं और भारत देश में कई सारे धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं, कई सारी जातियों के लोग रहते हैं, कई सारी भाषाओं को बोलने वाले लोग रहते हैं। ठीक है, कुछ समुदाय ऐसे हैं जो अल्पसंख्यक हैं, कुछ समुदाय ऐसे हैं जो बहुसंख्यक हैं, यानी कि, कि किसी की माइनॉरिटी है, मतलब जो माइनॉरिटी कैटेगरी में आते हैं, और कोई ऐसे हैं जो मेजॉरिटी में आते हैं, यानी कि संख्या में ज्यादा है या संख्या में कम है। ठीक है, तो ऐसा भी हो सकता है कि जो संख्या में ज्यादा है वो जो संख्या में कम है उनको दबाएं। ठीक है, या फिर जिस धर्म को मानने वाले लोग ज्यादा हो वो दूसरे धर्म को मानने वाले लोगों को दबाएं, या फिर धर्म के आधार पर राजनीति हो जाए, या जातिगत राजनीति हो जाए, या भाषा के आधार पर राजनीति हो जाए कि किसी एक भाषा को बोलने वाले लोगों का ही रिप्रेजेंटेशन देश की पार्लियामेंट में या देश की सरकार में ज्यादा हो। बात आ रही है समझ में? तो ऐसे में क्या होगा, जब किसी एक वर्ग, एक जाति, एक समूह, एक भाषा, एक धर्म को ही अगर प्रायोरिटी दी जाएगी, सिर्फ उन्हीं का इन्वॉल्वमेंट रहेगा, सिर्फ वही गद्दी संभालेंगे, वही सत्ता संभालेंगे, वही सरकार संभालेंगे या वही शासन संभालेंगे, तो क्या होगा? क्या लगता है आपको? जल्दी से कमेंट करके बताएं। अगर ऐसा होता है किसी देश में तो उस देश की हालत क्या होगी? झगड़े होंगे, दंगे होंगे, विवाद होगा, सीधी सी बात है। ठीक है, क्योंकि सभी को भाई अपना रिप्रेजेंटेशन चाहिए। कोई एक ऐसा व्यक्ति होना चाहिए जो हर एक कैटेगरी को रिप्रेजेंट करे, यानी कि हर कैटेगरी का एक व्यक्ति रिप्रेजेंट करे अपनी अपनी कैटेगरी को, तभी तो हम कहेंगे कि वास्तव में उस देश में सत्ता में साझेदारी है, क्योंकि हर एक वर्ग, जाति, समूह, भाषा, धर्म के लोगों को समान प्रतिनिधित्व दिया गया है। तब वो पूरे देश की सरकार कहलाएगी, तब वो लोकतंत्र कहलाएगा, तब वो देश लोकतांत्रिक देश या डेमोक्रेटिक कंट्री कहलाएगा। ऑलराइट, इतनी बात तो समझ में आ गई कि सत्ता की साझेदारी होती क्या है। ठीक है, क्लियर है। अब देखो, अब पहला टॉपिक इसका हमें क्या देखने को मिलता है, बेल्जियम और श्रीलंका। जी हाँ, सबसे पहले हम इसमें जानेंगे कि बेल्जियम और श्रीलंका में किस तरीके की जातीय बनावट है। ठीक है, क्या बेल्जियम और श्रीलंका में अलग-अलग देश की बात करें कि क्या बेल्जियम में भाषागत आधार पर भाषागत आधार पर जो है किसी एक ही पार्टी का एक ही भाषा के लोगों का प्रतिनिधित्व है। क्या श्रीलंका की जातीय बनावट या भाषागत बनावट ऐसी है कि वहां सिर्फ एक ही समुदाय को प्रायोरिटी दी जाती है, एक ही कम्युनिटी को महत्व दिया जाता है? ठीक है, तो बेल्जियम और श्रीलंका की जातीय बनावट या भाषागत बनावट कैसी है और किसकी कितनी भागीदारी है सरकार में, ये जानेंगे। उसके बाद बात आती है श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद। अब बहुसंख्यक का मतलब क्या होता है, सबसे पहले ये समझ लेते हैं। तो बहुसंख्यक, बहुसंख्यक यानी कि बहुत सारी संख्या में जो जिनकी मेजॉरिटी हो, जो जिनकी पॉपुलेशन ज्यादा हो, जो संख्या में ज्यादा हो, उन्हें क्या कहेंगे? बहुसंख्यक। अब बहुसंख्यकवाद क्या कहलाएगा? यानी कि वो व्यक्ति जो संख्या में ज्यादा है सिर्फ उनका ही प्रभुत्व स्थापित हो, उनका ही अधिकार स्थापित हो, उन्हीं की सरकार बन रही हो। बाकी जो अल्पसंख्यक हैं, माइनॉरिटी हैं, ठीक है, उनको दबाया जा रहा हो। तो श्रीलंका में कुछ इस तरीके का स्वरूप हमें देखने को मिलेगा जब हम ये चैप्टर पढ़ेंगे। और श्रीलंका की स्थिति की बात करें तो भारत के दक्षिण में श्रीलंका स्थित है, एक द्वीपीय देश है, ये तो हम सभी जानते हैं। श्रीलंका कहाँ स्थित है? कुछ इस तरीके से हमें श्रीलंका की स्थिति दिखाई देती है। ठीक है, ये बात तो क्लियर हो गई। ये क्या है भाई? ये भारत है और ये क्या है? ये है आपका श्रीलंका, जो कि एक द्वीपीय देश है। क्लियर? फिर इसके बाद बात आती है, हमने बेल्जियम के बारे में जान लिया, श्रीलंका के बारे में जान लिया। अब दोनों जगह क्या है? दोनों जगह सत्ता को लेके लड़ाई है। क्यों है? क्योंकि एक तरफ जो मेजॉरिटी है वो माइनॉरिटी को दबा रही है, या फिर जिस भाषा को बोलने वाले लोग ज्यादा हैं वो उसको दबा रहे हैं। ठीक है, कम भाषा बोलने वाले लोगों को दबा रहे हैं। ठीक है, क्लियर हो गई बात। फिर अब बेल्जियम ने उनके यहाँ जो सत्ता की साझेदारी का झगड़ा उत्पन्न हुआ था, तो बेल्जियम ने इसको कैसे निपटाया? ठीक है, तो बेल्जियम ने एक समझदारी भरा तरीका अपनाया और सभी के समान प्रतिनिधित्व की बात कही, सभी के इक्वल रिप्रेजेंटेशन की बात कही, और बेल्जियम ने यह मुद्दा बहुत ही समझदारी से सुलझाया। तो हम जानेंगे बेल्जियम की समझदारी के बारे में। ठीक है, लेकिन श्रीलंका ने ऐसा नहीं किया, तो श्रीलंका में झगड़े की स्थिति हमेशा के लिए बनी रही। ठीक है, फिर उसके बाद हम जानेंगे कि सत्ता की साझेदारी क्यों जरूरी है, आखिर सभी का सत्ता में होना क्यों जरूरी है, हर एक कम्युनिटी का रिप्रेजेंटेशन, हर एक वर्ग, हर एक ग्रुप का, हर एक लैंग्वेज का या फिर हर एक रिलीजन का रिप्रेजेंटेशन, इक्वल रिप्रेजेंटेशन क्यों जरूरी है देश की पॉलिटिक्स में या देश की पार्लियामेंट में। ठीक है, तो अब जब हम बेल्जियम, श्रीलंका के उदाहरणों को जानेंगे, वहां के झगड़ों के बारे में जानेंगे, तो ये बात हमें स्पष्ट रूप से समझ में आ जाएगी कि ऐसे झगड़ों से बचने के लिए, देश में शांति बनाए रखने के लिए सत्ता की साझेदारी जरूरी है। देश की पॉलिटिक्स में, देश की गवर्नमेंट में, देश की पार्लियामेंट में सभी ग्रुप का इक्वल रिप्रेजेंटेशन जरूरी है। ऑल राइट, क्लियर।
फिर खलील की उलझन, ये एक छोटी सी कहानी है, कहानी के माध्यम से आपको पूरा चैप्टर समझ में आ जाएगा। ऑलराइट, तो इस कहानी के बारे में भी हम बहुत अच्छे से जानेंगे, ठीक है। फिर सत्ता की साझेदारी के रूप की हम बात करें कि सत्ता की साझेदारी के रूप क्या-क्या हो सकते हैं, यानी कि सत्ता का बंटवारा कैसे-कैसे हो सकता है। जैसे कि हम बात करें कि भारत में जो है, भारत देश की बात करें तो भारत में सत्ता की साझेदारी के दो रूप हमें दिखाई देते हैं। कौन-कौन से रूप दिखाई देते हैं? एक तो दिखाई देता है सत्ता का क्षैतिज वितरण। कैसा? क्षैतिज वितरण दिखाई देता है, और एक दिखाई देता है सत्ता का ऊर्ध्वाधर वितरण, सत्ता का ऊर्ध्वाधर वितरण। अब क्षैतिज वितरण और ऊर्ध्वाधर वितरण कैसे होता है? तो क्षैतिज वितरण वो होता है भाई साहब जिसमें, जिसमें एक ही लेवल पर विभाजन हो, ठीक है, एक ही लेवल पर विभाजन हो। जैसे कि क्षैतिज वितरण की हम बात करें तो विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, इन तीन में भारत में सत्ता का क्षैतिज विभाजन किया गया। फिर उसके बाद हम ऊर्ध्वाधर वितरण की बात करें, ऊर्ध्वाधर कैसा होगा? इस तरीके से होगा, स्टेप बाय स्टेप, यानी कि एक के नीचे एक के नीचे एक, राइट, यानी कि ऊपर से नीचे लंबवत विभाजन, ठीक है। और क्षैतिज विभाजन मतलब कुछ इस तरीके से। क्लियर हो गई बात। तो अब ऊर्ध्वाधर वितरण में क्या बात आती है? जैसे कि हम बात करें तो देश में सबसे ऊपर किसकी सरकार होती है? भाई केंद्र सरकार होती है। उसके नीचे किसकी सरकार होती है? अलग-अलग राज्यों की राज्य सरकारें होती हैं। फिर उसके नीचे क्या होता है? राज्य सरकारों के नीचे ग्राम स्तर पर, या हम बात करें पंचायती स्तर की हम बात करते हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से भारत में सत्ता का ऊर्ध्वाधर वितरण है और ये है क्षैतिज वितरण, ठीक है, कि सभी में सत्ता को कैसे इक्वली बांटा गया है वो बात हमें इसमें जाननी है। तो ये हो गई बात अपने इस चैप्टर की कि हमें इस चैप्टर में क्या-क्या चीजें जाननी है, वास्तव में सत्ता की साझेदारी क्या है, ठीक है, देश की सरकार में इक्वल रिप्रेजेंटेशन क्या है, बस इतनी बात है, ठीक है। अब सारी चीजें हम बहुत अच्छे से डिटेल में जानेंगे और जैसे ही ये चैप्टर खत्म होता है और इस चैप्टर के बाद जो आपके अभ्यासगत प्रश्नोत्तर हैं यानी कि एनसीईआरटी सॉल्यूशन है वो आपको बहुत अच्छे से कराया जाएगा। हर एक क्वेश्चन का आंसर आपको बहुत अच्छे से डिटेल में बताया जाएगा, समझाया जाएगा। तो इसके बाद बारी आएगी एनसीईआरटी सॉल्यूशंस की, फिर बारी आती है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यानी कि इस चैप्टर के 30 क्वेश्चन हम करेंगे, 30 एमसीक्यू, 30 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी कि बहुविकल्पी प्रश्नोत्तर हम करेंगे, ठीक है।
और इसके बाद हम करेंगे इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। टोटल कितने क्वेश्चन? टोटल 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर के हम करेंगे। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का क्या पैटर्न रहेगा? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का पैटर्न कुछ इस तरीके से रहेगा, जैसे कि सबसे पहले हम करेंगे अति लघुत्तरीय प्रश्न, उसके बाद हम करेंगे लघुत्तरीय प्रश्न और उसके बाद हम करेंगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। कितने कितने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए जाएंगे? तो अति लघुत्तरीय में हम बात करें तो अति लघुत्तरीय में कुल मिला के आपको 10 क्वेश्चन कराए जाएंगे, लघुत्तरीय के 5 सवाल कराए जाएंगे और 5 क्वेश्चन कराए जाएंगे आपको दीर्घ उत्तरीय के। यानी कि टोटल ऐसे 20 क्वेश्चन आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए जाएंगे। ठीक है, किसके अलावा NCERT solution, multiple choice question, इनके अलावा 20 क्वेश्चन और ऐसे होने वाले हैं जो इस चैप्टर के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और 3 फॉर्मेट में आपको कराए जाएंगे, जैसा कि आपके एग्जाम में पैटर्न आता है। ऑलराइट, और इतना सब खत्म होने के बाद एक बार फिर से ये चैप्टर आपको कंप्लीट कराया जाएगा कंप्लीट चैप्टर रिवीजन के फॉर्मेट में, यानी कि इस पूरे चैप्टर का आपको एक रिवीजन भी कराया जाएगा मात्र एक घंटे में। मात्र एक घंटे में वन शॉट रिवीजन आपको एक वीडियो में कराया जाएगा। तो ये है हमारे चैप्टर का पाठ परिचय, यानी कि चैप्टर का इंट्रोडक्शन और इस चैप्टर को पढ़ने का फॉर्मेट। क्लियर हो गई बात? यहां तक की बात आपको समझ में आ गई कि कैसे कैसे हमें इस चैप्टर को पढ़ना है। अगर कोई भी डाउट है जल्दी से आप सभी कमेंट करके बताइए। और अब अगले लेक्चर में मैं आपको बताऊंगी इस चैप्टर का पहला टॉपिक बेल्जियम और श्रीलंका, जिसमें हम बेल्जियम और श्रीलंका की बनावट, जाति बनावट या भाषागत बनावट के बारे में जानेंगे। ऑलराइट, चलिए तो आज का यह सेशन यहीं पर खत्म होता है। अगर आप हमारे डेली के लाइव लेसन और रिकॉर्डेड लेसन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेस उपलब्ध हैं, हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम दोनों में। cbse board, Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है और साथ ही साथ उन सारे state board के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है जहां पर ncert का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको ncert से। और इसके अलावा स्पेशल कोर्सेज जैसे कि वैदिक maths, crash course, spoken English और इतने सारे कोर्सेज एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ।
फुल्ली ऑर्गेनाइज्ड कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री में प्रोवाइड कराए जाते हैं। जी हाँ, और Magnet Brains YouTube के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.